नमस्कार साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल World Affairs के अंदर। आज यहाँ पे 30 अप्रैल और शुरू करते हैं 30 अप्रैल के बहुत ही शानदार Current Affairs को बहुत ही प्यारे मोटिवेशन के साथ में। साथियों, आपका जो डिटर्मिनेशन है वही आपकी डेस्टिनेशन को डिसाइड करता है। आप लॉयल रहिए अपने फ्यूचर के लिए, अपने पास्ट के लिए नहीं। अपने पास्ट में की गई गलतियों को सीखिए और यहाँ पे मैं बताऊं मेरे साथियों कि पास्ट की गई गलतियों को यहाँ पे सीख के भविष्य के सुनहरे रास्ते का निर्माण करिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज के बहुत ही शानदार Current Affairs को। साथियों, पहला क्वेश्चन ये है कि आज यहाँ पे 30 अप्रैल को इनमें से कौन सा दिवस है जो हर साल अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो आज मनाते हैं यहाँ पे कौन सा इंटरनेशनल डे यहाँ पे ऑफ जैज डे। यस, तो आज यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय जैज डे है जो मनाया जा रहा है। ये जैज डे क्या होता है मैं आपको बताने वाला हूँ थोड़ी देर से, लेकिन पहले आपको ये जो बाकी अन्य दिवस दिए हैं इनके बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। देखिए, तो यहाँ पे international day of non violence, यहाँ पे अहिंसा का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये मनाया जाता है हर साल यहाँ पे दो अक्टूबर को, याद कर लीजिएगा। विश्व शिक्षक दिवस जो है यहाँ पे वर्ल्ड Teachers डे, देखिए वर्ल्ड Teachers डे मनाते हैं 5 अक्टूबर को। वहीं पे भारत के अंदर इसका जो सेलिब्रेशन होता है Teachers डे का वो होता है 5 सितंबर को। तो ये दोनों अलग-अलग है, विश्व में अलग है और भारत में अलग है, ठीक है। इंटरनेशनल जैज डे ये होता है आज ही के दिन यानी कि 30 अप्रैल को, और वर्ल्ड पोस्ट डे यानी कि विश्व डाक दिवस मनाया जाता है बच्चे यहाँ पे 9 अक्टूबर को। ये सारी की सारी बातें बता दी है। तो आज यहाँ पे देखिए इंटरनेशनल जैज डे है जो मनाया जा रहा है। देखिए पश्चिम देशों के अंदर यहाँ पे गाने की शैली है, जिस प्रकार से भारत के अंदर बहुत सारे शास्त्रीय संगीत होते हैं, इसी तरह से पश्चिमी देशों के अंदर खासकर जो वेस्टर्न कंट्रीज है जिसमें यूरोप, अमेरिका, मैक्सिको, इन देशों की हम बात करने वाले, तो वहां पर जो संगीत शैली है जिसमें पॉप अप, हिप हॉप ये सब आ जाता है, इसमें कौन सा पे जैज डे और सैक्सोफोन इसमें देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो वाद्य यंत्र है वो इसमें बजाया जाता है, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पे जब बात की जाएगी ये डे किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, तो इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पे यूनेस्को के द्वारा। 2011 से इसकी शुरुआत हुई थी और यूनेस्को के अंदर जितनी भी मेंबर्स कंट्रीज हैं उन सभी मेंबर कंट्रीज में इस दिवस को मनाया जाता है। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन थी इस दिन के बारे में। लेकिन हम जब बात करेंगे 30 अप्रैल की, तो मैं 30 अप्रैल को इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने वाला हूं, जो बहुत एग्जामिनेशन ओरिएंटेड होने वाला है। देखिए 30 अप्रैल की जब बात करते हैं मेरे साथियों, तो आज ही यहाँ पे देखिए मनाया जाता है आयुष्मान भारत दिवस। यस, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत के अंदर यहाँ पे आयुष्मान भारत दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो आज ही के दिन मनाया जाता है। आप जानते हैं कि भारत की सबसे बड़ी जो योजना है, जो स्वास्थ्य योजना है, आयुष्मान भारत की योजना, और आयुष्मान भारत की योजना को बच्चे यहाँ पे नाम दिया गया है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। इसे पूरे भारत के अंदर यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया है और इंप्लीमेंटेशन को और बढ़ावा देने के लिए इसे दिन के रूप में यहाँ पे बढ़ाया जाता है, इसे दिन के रूप में मनाया भी जाता है, जिसका नाम यहाँ पे क्या है, आयुष्मान भारत दिवस। तो भारत यहाँ पे आयुष्मान भारत दिवस कब मनाते हैं बच्चे, तो आंसर याद कर लीजिएगा। आंसर यहाँ पे क्या है, 30 अप्रैल को। देखिए 30 अप्रैल की जब बात करेंगे तो यहाँ पे आज अंतिम दिन है रजिस्ट्रेशन का मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना। आप जानते हैं कि राजस्थान राज्य ने नेशनल हेल्थ मिशन के तहत में यहाँ पे सबसे बड़ी योजना को अभी जारी किया है, जिसका नाम है चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। तो चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना है जो यहाँ पे आज इसका आखिरी डे है रजिस्ट्रेशन करने का, और ये योजना कल से यानी कि 1 मई से पूरे राजस्थान के अंदर यहाँ पे लागू कर दी जाएगी। तो जिन साथियों ने अभी तक इसका रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो कर लीजिए, क्योंकि अगर आज वो रजिस्ट्रेशन चूके तो अगले 3 महीने तक रजिस्ट्रेशन होने वाले नहीं है। तो जो विद्यार्थी यहाँ पे राजस्थान राज्य से हो तो वो इस बीमा में, वो इस स्कीम में जरूर से जल्दी से जल्दी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जरूर कराएं। <coughs> चलिए साथियों, अगर मैं बात करता हूं 30 अप्रैल की, आज की, तो आज यहाँ पे भारत के बहुत ही फेमस व्यक्ति का जन्मदिन भी पड़ता है, जिनका नाम है दादा साहब फाल्के जी। यस, आप जानते हैं कि दादा साहब फाल्के के जो दादा साहब फाल्के जी हैं, जिन्हें कहा जाता है father of Indian cinema. Yes, तो भारतीय सिनेमा जगत के जो जनक हैं वो कौन है? पे दादा साहब फाल्के हैं, जिनका जन्म आज ही के दिन हुआ था 30 अप्रैल 1870 को, 1870 को। अगर मैं बात करूं यहाँ पे दादा साहब फाल्के के बारे में, तो आप जानते हैं कि यहाँ पे बॉलीवुड के जो इंडस्ट्री में दिया जाने वाला सबसे बड़ा जो पुरस्कार है वो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है, और ये दिया जाता है इन्हीं के नाम पे। ऐसा क्यों कहा जाता है सर? क्योंकि मैं बता दूं मेरे साथियों कि यहाँ पे 1913 की बात की जा रही है, इन्हीं के द्वारा इंडिया की पहली फर्स्ट फुल लेंथ जो फीचर फिल्म है जिसका नाम है यहाँ पे राजा हरिश्चंद्र, तो राजा हरिश्चंद्र को रिलीज किया गया था। वैसे बता दूं मेरे साथियों, ये एक म्यूक म्यूट फिल्म थी जिसमें आवाज नहीं थी, बस चलचित्र के माध्यम से यहाँ पे लोग आ, उन किरदारों को यहाँ पे देख पा रहे थे। भारत की जो पहली बोलती मूवी उसका नाम है आलम आरा, लेकिन भारत की जो पहली मूवी उसका नाम है राजा हरिश्चंद्र, जिसको डायरेक्ट बनाया था, डायरेक्ट और बनाया था किसके द्वारा पे? दादा साहब फाल्के के द्वारा। देखिए दादा साहब फाल्के की हम जब बात करते हैं तो इनके नाम पे ही भारत में बॉलीवुड का सबसे बड़ा सम्मान पुरस्कार दिया जाता है, जिसका नाम है दादा साहब फाल्के अवार्ड। और इस साल जो दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है रजनीकांत को, जो इस साल का इक्यावन बार, देखिए इक्यावन है टोटल नंबर्स में। सबसे पहले मिला है देविका रानी को, ये क्वेश्चन पूछेंगे 1969 में, और लास्ट टाइम इससे पहले दिया गया था अमिताभ बच्चन जी को। तो ये सारे के सारे पॉइंट है जो मैंने क्लियर कर दिए 30 अप्रैल से। आपसे कैसा भी क्वेश्चन आ जाए एग्जामिनेशन में, आपसे बचने वाला नहीं है। साथियों एक छोटी सी बात और है, देखो मेरी तबीयत बिल्कुल सही नहीं है, स्टिल आप लोगों को रोज सुबह current affairs देना है, ये मेरे को बहुत ज्यादा प्रेरित करता है। तो मेरा डेडिकेशन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा हाई है, लेकिन मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि आप लोग इस सेशन को शेयर नहीं करते हैं, ये थोड़ा मुझे डिमोरलाइज कर देता है। लेकिन मुझे लगता है कि कब तक नहीं करेंगे, आज नहीं तो कल आपको करना तो पड़ेगा, सही बात है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है कि अभी हाल ही में यहाँ पे किसे अपॉइंट किया गया है as a finance secretary of India. यहाँ पे भारत का जो वित्त सचिव है किसे बनाया गया बच्चे? तो ये बनाया गया पे टीवी सोमनाथन को। यस, तो टीवी सोमनाथन जी यहाँ पे चुने गए हैं भारत के नए, भारत के नए यहाँ पे वित्त सचिव, यहाँ पे फाइनेंस सेक्रेटरी। आपसे बच्चे क्वेश्चन पूछेंगे तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछेंगे तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अधीन में आते हैं, वित्त सचिव बनाए गए हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अधीन आते हैं। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की हम जब बात करते हैं, इसकी स्थापना की गई थी पे 29 अक्टूबर 1946 को, और वर्तमान में निर्मला सीतारमन जी और अनुराग ठाकुर जी इसके ऑफिस होल्डर्स हैं।
चलिए, इस साल अप्रैल महीने 2021 की हम जब बात करेंगे तो अप्रैल 2021 में बहुत सारे अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। और यकीन मानेगा साथियों कि यकीन मानेगा यहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाएंगे। तो जो पहला क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा सुभाष कुमार जी का। ये एडिशनल चार्ज दिया गया है सीएमडी ऑफ ओएनजीसी, तो ओएनजीसी की यहाँ पे सीएमडी बनाए गए हैं। उर्जित पटेल जी जो भारत के यहाँ पे आरबीआई गवर्नर भी रहे थे, ये एडिशनल डायरेक्टर बनाए गए हैं ब्रिटानिया कंपनी में। मल्लिका श्रीनिवासन जी यहाँ पे चेयरपर्सन बने हैं पब्लिक एंटरप्राइजेस सिलेक्शन बोर्ड के। आदिल जैनुल भाई जी बने हैं कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन के चेयरमैन। विराट कोहली को बनाया गया है डिजिट इंश्योरेंस का यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर। शबीर खंडरवाला, जो शबीर खंडवाला है, इन्हें बनाया गया पे न्यू बीसीसीआई की एक यहाँ पे एंटी करप्शन यूनिट जो है उसके चीफ बनाए गए हैं ये। वहीं पे हम जब बात करते हैं तरुण बजाज जी की, तो तरुण बजाज जी बनाए गए पे new revenue secretary under the ministry of finance. Justice N V Ramana ji बने हैं भारत के नए यहाँ पे सीजीआई, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 24 अप्रैल 2021 से इन्होंने अपना जो पद है वो संभाल लिया है। 24 अप्रैल 2021 से इन्होंने अपने पद को यहाँ पे प्राप्त कर लिया है। फिर चिंतन चिंतन वैष्णव जी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे नीति आयोग के अंडर एक संस्था काम करती है जिसका नाम है अटल इनोवेशन मिशन। तो अटल इनोवेशन मिशन के जो मिशन डायरेक्टर हैं वो कौन है? चिंतन वैष्णव जी हैं। और एस रमन्नम जी यहाँ पे चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए यहाँ पे सिडबी के, direct small industries development bank of India SIDBI. ये सारे के सारे अपॉइंटमेंट है जो इसी अप्रैल के महीने में हुए हैं। तो आज देखिए इस अप्रैल का लास्ट डे है, तो मैं चाहता हूं कि आप इन सारे के सारे अपॉइंटमेंट को यहाँ पे याद कर लीजिएगा, आपसे एग्जामिनेशन में बच्चे क्वेश्चन पूछेंगे पूछेंगे। दूसरी बात यह है, देखिए मैं इस सीरीज के अंदर ना सारे के सारे एस्पेक्ट कवर लेके चल रहा हूं, तो आप यूपीएससी प्रिपरेशन करें, वन डे एग्जामिनेशन प्रिपरेशन करें, आपको सारे के सारे एस्पेक्ट क्लियर होने वाले हैं। और यकीन मानिए साथियों, अगर मैं इस चैनल पे आया हूं, इस World Affairs पे आया हूं, प्रशांत से अगर मुझे कुछ लेके कुछ अगर लेके आया इस चैनल पर आए, तो डेफिनेटली मेरे पास कुछ ना कुछ ऐसा टैलेंट तो होगा जिस कारण से मैं इस चैनल पर हूँ। तो साथ ही यकीन मानिए कि बहुत कुछ नया मिलने वाला है। लेकिन समस्या ये कि आप लोग इसे लाइक शेयर नहीं करते। मैं हमेशा देखता हूँ कि बच्चे कमेंट्स आने वाले हैं, लाइक्स भी कम रहते हैं, शेयर भी कम रहते हैं। मैंने आपसे आज तक कभी नहीं कहा, लेकिन कभी-कभी डिमोरलाइज मुझे थोड़ा सा फील होता है कि इतनी सिचुएशन होने के बाद यहाँ पे कोविड, चलो तो यहाँ पे देखिए <clears throat> इन सब के होने के बावजूद भी आपके प्रति जो डेडिकेशन है वो बहुत ज्यादा है मेरा। चलिए बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि टाटा समूह ने इनमें से किस कंपनी को खरीद लिया है। ओके, बहुत बढ़िया। तो ये है यहाँ पे बिग बास्केट, यस। तो टाटा समूह ने यहाँ पे कैप्चर कर लिया यहाँ पे बिग बास्केट को। बच्चे देखो आपसे एग्जामिनेशन क्वेश्चन पूछेंगे। तो देखिए बिग बास्केट की हम जब बात करते हैं तो ये एक ऑनलाइन यहाँ पे दिया, देखिए यस, ये एक online grocery delivering services company थी और जो यहाँ पे टाटा ग्रुप के द्वारा यहाँ पे कैप्चर कर ली गई है। दिसंबर 2011 में इसको बनाया गया था, बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है और हरी मेमन जी इसके यहाँ पे फाउंडर्स में शामिल थे। अगर हम बात करें पे टाटा के बारे में, देखिए टाटा समूह यहाँ पे भारत के सबसे बड़े समूह में से एक है और मैं खासकर बताऊं तो मैं पर्सनली इस समूह की बहुत ज्यादा इज्जत करता हूं। अगर वास्तव में मेरी नजर में कोई व्यक्ति योग्य है भारत रत्न के तो टाटा जी हैं, इनको देना चाहिए।
देखिए बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहां पे टाटा यहाँ पे काम करता है। Metals, IT, finance, automobile, retail, infra, telecom, tourism, aerospace और डिफेंस में भी काम करता है ये। आप देख पाएंगे यहाँ पे स्टारबक्स, तो एक्चुअली स्टारबक्स देखिए कॉफी का बहुत अच्छा ब्रांड है। अगर आप कभी नोएडा में रहते हैं, कभी बाहर की सिटीज में जाएंगे तो मेट्रो सिटीज में जाएंगे तो स्टारबक्स की कॉफीज बहुत फेमस है ना। तो स्टारबक्स एक्चुअल में यहाँ पे टाटा का एक यहाँ पे ओरिएंटेशन कार्यक्रम है, ठीक है। तो टाटा स्टारबक्स है। इसी प्रकार से देखिए जैगुआर है, लैंड रोवर है, ये सबकी सब कंपनीज यहाँ पे टाटा के अधीन अधीन में आती हैं। तो टाटा देखिए जिसे जमशेदजी टाटा के द्वारा फाउंडेड किया गया था, और जमशेदपुर जो पड़ता है रांची के आसपास में, वो इन्हीं के द्वारा बसाया गया पूरा शहर है। टाटा स्टील्स की स्थापना इन्हीं के द्वारा की गई थी। चलिए तो मैंने बता दिया आपको, अप्रैल के महीने में ही एक बहुत बड़ी डील हुई थी कि फ्लिपकार्ट जो ये भारत की सबसे बड़ी यहाँ पे ऑनलाइन कंपनी है, खासकर देखिए ऑनलाइन ई कॉमर्स कंपनी है, इसने यहाँ पे किसको खरीद लिया है चालीस बिलियन, चालीस मिलियन डॉलर्स में, तो कैप्चर किया है क्लियर ट्रिप को। तो जो क्लियर ट्रिप है ये अब किसके अधिग्रहण में आ गई है, किसके कैप्चर में आ चुकी है, तो आंसर हमारा फ्लिपकार्ट। यस, मैंने बताया था फ्लिपकार्ट के बारे में। देखिए कि अक्टूबर 2007 को इसकी स्थापना की गई थी बेंगलोर के अंदर। यहाँ पे देखिए सचिन बंसल, बिन्नी बंसल के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और ये वर्तमान में देखिए वॉलमार्ट के अधीन आती है। यहाँ पे वॉलमार्ट एक American based e commerce company है जिसने कैप्चर कर लिया है फ्लिपकार्ट को। देखिए सचिन बंसल जी है, बिन्नी बंसल जी है, लेकिन आप जानते हैं मेरे साथियों कि अब यहाँ पे जो फ्लिपकार्ट है ना ये वॉलमार्ट का पार्ट है। इसका पार्ट यहाँ पे <coughs> वॉलमार्ट का पार्ट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि बजाज ऑटो के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। बजाज ऑटो का जो नया यहाँ पे चेयरमैन है वो किसे अपॉइंट किया गया बच्चे, तो ये अपॉइंट किया गया पे नीरज बजाज जी को। यस, तो नीरज बजाज जी बने यहाँ पे नए chairman MD and CEO of the Bajaj company. इससे पहले कौन थे पे राहुल बजाज थे, जिन्होंने अभी इस्तीफा दे दिया अपने पद से। और यहाँ पे राहुल बजाज जी इससे पहले चेयरमैन थे, लेकिन अब यहाँ पे कौन है बच्चे, यहाँ पे नीरज बजाज है। कौन है पे नीरज बजाज है, फैमिली मेंबर्स हैं, वो तो फैमिली में होता रहता है। चलो तो ये आपको ये बात थोड़ी सी याद करनी पड़ेगी। बजाज ऑटोज की बात करते हैं तो पुणे में इसका हेडक्वार्टर है। राजीव बजाज जी देखिए यहाँ पे सीईओ रहे थे। और बता दूं मेरे साथियों कि 29 नवंबर 1945 को इस कंपनी की स्थापना की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसेप्ट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये देखिए कहीं ना कहीं भारत के जो आ, भारत और देखिए चाइना के बीच में डिस्प्यूट का कारण भी हो सकता है, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं चाइना ना कोशिश कर रहा है, भारत ने भी बहुत सारी चीजें ऐसी की हैं जिससे वो चाइना पर डिपेंडेंसी कम कर दे, लेकिन चाइना अलग ही लेवल पे जाना चाहता है। खैर वो उसकी मर्जी है, जाए तो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, भारत को टेंशन वाली बात नहीं इसमें है। खैर क्वेश्चन ये है, <clears throat> रिसेंटली ये बहुत खबरों में रहा था कि तिहाने, तिहाने की हम जब बात करते थे हार्मनी ऑफ द हेवंस, ये किस देश से संबंधित है, तो ये संबंधित है चाइना से। अब ये है क्या तिहाने, जरा समझिए। देखिए तो यहाँ पे चाइना ने ना खुद ही कह दिया कि मैं खुद का एक अंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन बनाने वाला हूं। यहाँ पे आईएसएस बनाने वाले हैं, मतलब यहाँ पे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाने वाले हैं। तो चाइना खुद का एक अंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन बनाना चाहता है, जिसके थ्रू यहाँ पे वो बहुत सारी चीजों को मॉनिटरिंग कर सके। देखिए चाइना की यहाँ पे स्टार्टिंग से पॉलिसी रही है कि वो जो साउथ चाइना सी है जो उसका सबसे बड़ा हब है, वो यहाँ पे किसी का इंटरफेरेंस को यहाँ पे बर्दाश्त नहीं कर सकता। और भी हाल ही में बहुत सारी कंट्रीज ने मिलकर यहाँ पे साउथ चाइना सी के आसपास के एरिया में इंटरफेरेंस किया है, सत्य बात है। भारत की भी बहुत सारी योजना उस पर रही है ताकि व्यापार को अन्य देशों के साथ बढ़ाया जा सके, और फिलीपींस कहने का इसमें मदद भी कर रहा है भारत की। तो यहाँ पे देखिए और अच्छी तरह से निगरानी करने के लिए इसने खुद का स्पेस स्टेशन बनाने की बात कर दी है बाय 2022। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि खुद का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनने वाला है, और जिसके लिए यहाँ पे बहुत सारे जो कलपुर्जे हैं वो भेजे जा रहे हैं यहाँ पे स्लॉट्स के अंदर। तो यहाँ पे तिहाने the harmony of the heavens ये बनाने की बात की जा रही है चाइना के द्वारा। आप देख पाएंगे बच्चे कि चाइना ने अभी क्या किया है, यहाँ पे फर्स्ट मार्स रोवर को यहाँ पे भेजा है जिसका नाम है जुरोंग। तो जुरोंग यहाँ पे क्या है पूछेंगे आपसे, तो जुरोंग यहाँ पे मार्स पे जाने वाला पहला रोवर है किसका पे, चाइना का। ये जुरोंग नाम क्यों दिया गया? देखिए जुरोंग की जब बात करते हैं तो चाइना में यहाँ पे बहुत सारे देवी देवता हैं, जैसे भारत में है तो भारत में जो अग्नि देवता है तो उन्हें हम अग्नि देवता ही बोलते हैं। लेकिन जुरोंग जब बात की जाएगी मेरे साथियों तो चाइना के अंदर जो गॉड ऑफ फायर है, जो अग्नि के देवता है, उनका नाम दिया गया पे जुरोंग। तो ये आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे, आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं यहाँ पे कि ये मार्स पे जाने वाला जुरोंग है जो देख पाएंगे, ठीक है। वैसे बता दूं कि नासा ने बहुत सारी यहाँ पे अचीवमेंट्स को प्राप्त किया है कि वहां पे जो मिलने वाले कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उससे ऑक्सीजन की प्राप्ति कर ली है, और इंजिक्विटी हेलीकॉप्टर है जो उड़ा है और जिसने यहाँ पे बहुत सारी फोटोज को भी खींच के वापस भी भेजा था। चलो, तो ये सारा कार्यक्रम चलाने वाली जो संस्था है वो है चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, जिसे बोलते हैं सीएनएसए, और 22 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसकी स्थापना की गई थी। आपसे क्वेश्चन ही पूछेंगे, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन तो पूछेंगे कि फर्स्ट लेडी की बात की जा रही है, और जहां पे फर्स्ट लेडी आ जाए तो बच्चे ये मांगे चलना कि वहां से क्वेश्चन पूछेंगे पूछेंगे आप लोगों से, ठीक है। तो अभी हाल ही में यहाँ पे सड़क निर्माण कंपनी है जिसका नाम है B R O, that is border road organisation, इसकी कमान अधिकारी के रूप में किस महिला अधिकारी को चुना गया है? तो who has appointed as a commanded officer of the road construction company, यहाँ पे बी आर ओ। तो ये चुना गया है मेरे साथियों किसे यहाँ पे, ये है वैशाली एस हिवासे को। यस, तो वैशाली एस हिवासे यहाँ पे बनी है पहली भारतीय महिला to take a command as a commanding officer in a B R O border road organisation. देखिए बी आर ओ की जब मैं बात करता हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? भारत के अंदर यहाँ पे देखिए बहुत सारा क्षेत्र है जो सीमावर्ती क्षेत्रों का बनाना निर्माण करता है। भारत की जब बात की जाएगी मेरे साथियों तो भारत की 15,200 किलोमीटर की यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, यहाँ पे लैंड बाउंड्री है, और ये लैंड बाउंड्री यहाँ पे सेवन कंट्रीज को टच करती है। अब भारत के से बहुत सारे क्षेत्र हैं जो सीमावर्ती क्षेत्र है। अब सीमावर्ती क्षेत्रों पर यहाँ पे किस तरह से रोड का डेवलपमेंट किया जाएगा, सीमावर्ती क्षेत्रों में किस प्रकार से यहाँ पे आर्मी और अन्य चीजों को पहुंचाया जाए, यहाँ पे जब यहाँ पे लड़ाई का युद्ध बन जाएगा या लड़ाई क्षेत्र बनता है तो किस प्रकार से यहाँ पे ज्यादा एम्यूनिशंस यहाँ पे रिइंफोर्समेंट पहुंचे, तो इसके लिए हैवी रोड कंस्ट्रक्शन करने की बात की गई थी। तो ये सारा का सारा विजन था यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जी का। देखिए मैं आपको बताऊं कि जवाहरलाल नेहरू जी ने जो भारत के निर्माण की बात की वो <coughs> बहुत अच्छा किया है। भारत पाकिस्तान दोनों एक साथ बने थे, लेकिन यहाँ पे विजनरी लीडर की कमी थी।
यहाँ पे भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू जी, उनका विजन काफी अच्छा था, जिस कारण से भारत तरक्की पे चलता बना, चलता चला गया। वहीं पे पाकिस्तान की हम जब बात करते हैं तो विजनरी लीडर्स नहीं बने थे, वो अपनी ही सियासत में घूमते रह गए और सिविल वॉर की जो कंडीशन वहां पे आ चुकी है। तो बीआरओ की स्थापना के पीछे मैं मानता हूं कि विजन है यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू का। तो जितने भी यहाँ पे बॉर्डर्स ऑर्गेनाइज, जितने भी यहाँ पे बॉर्डर एरियाज हैं, उन सब में हाईली कंस्ट्रक्शन रोड का डेवलपमेंट करना इनका किसका काम है, बीआरओ का काम है। इवन जितनी भी टनल्स का फॉर्मेशन होता है, अगर आप कभी लेह लद्दाख जाते हैं तो लेह लद्दाख के अंदर <coughs> लेह लद्दाख के अंदर जितनी भी टनल्स बनेंगी, जो रोड बनती हैं, हाई एल्टीट्यूड जो रोड्स हैं, उन सब का कंस्ट्रक्शन मेंटेनेंस ये किस डिपार्टमेंट का काम है, तो आंसर है बीआरओ का, जो इंडियन आर्मी के अधीन काम करता है। ठीक है बच्चे, तो आप देख पाएंगे कि देखो ये मैंने फोटो निकाली है रोहतांग पास से। तो रोहतांग पास के आसपास जो रोड कंस्ट्रक्शन होती है वो बीआरओ से होती है, ठीक है, बीआरओ के द्वारा की जाती है। तो बीआरओ की स्थापना कब हुई थी आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, तो बीआरओ की स्थापना की गई थी यहाँ पे 7 मई 1960 को और फाउंडर जवाहरलाल नेहरू के रूप में ही माने जाते हैं। और ये आपसे क्वेश्चन पूछेंगे लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी जी अभी इसके यहाँ पे कौन है, कमांडिंग चीफ है यहाँ पे, इसके मेन डायरेक्टर हैं, डायरेक्टर जनरल है, डीजी है। चलिए 29 अप्रैल, मैं कल की बात कर रहा हूं। देखो 30 अप्रैल को किसकी किसकी बर्थ एनिवर्सरी थी, मैं बता चुका हूं कि दादा भाई आ, दादा फाल्के जी है। Still I am improving myself, okay, आप लोग के दुआओं से रिकवर तो कर रहा हूं मैं धीरे धीरे, स्टिल हो जाऊंगा। चलो, तो 29 अप्रैल को इनमें से किस भारतीय महान पेंटर की यहाँ पे जयंती मनाई जाती है? ये मैंने क्यों क्वेश्चन लिया, क्योंकि इंपॉर्टेंट है बच्चे, ये आपको कुछ पॉइंट्स पता होने चाहिए हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो इसका सही आंसर पे राजा रवि वर्मा जी। अब ये राजा रवि वर्मा जी इतने फेमस क्यों हैं, आपको बता दूं मेरे साथियों कि राजा रवि वर्मा जी को कहा जाता है father of modern art, modern Indian art. ये एग्जामिनेशन आपसे क्वेश्चन पूछेंगे कि किस व्यक्ति को यहाँ पे father of modern Indian art कहा जाता है, तो आंसर है राजा रवि वर्मा जी को। सर ऐसा क्यों है? ये पहले ऐसे भारतीय पेंटर थे जिन्होंने यहाँ पे वाटर कलर्स को छोड़कर ऑयल पेंट्स का इस्तेमाल किया था। आजकल आप जानते हैं कि जितनी भी मॉडर्न आर्ट्स बनती हैं वो ऑयल पेंट्स के थ्रू बनती हैं। तो यहाँ पे वो पहले भारतीय जिन्होंने वाटर कलर्स को छोड़कर यहाँ पे ऑयल पेंट्स का इस्तेमाल किया है, वो कौन है? पे राजा रवि वर्मा जी है। और इनकी पेंटिंग्स यहाँ पे वियना के आर्ट एग्जीबिशन में गई थी और काफी लोगों ने पसंद किया था। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि 1904 में जब लॉर्ड कर्जन यहाँ पे थे तो लॉर्ड कर्जन के द्वारा इन्हें केसरे हिंद यहाँ पे गोल्ड मेडल से पुरस्कृत किया गया था, उपाधि भी दी गई थी। और ये पहले ऐसे भारतीय पेंटर बने थे जिन्हें ये उपाधि मिली है। वैसे ये उपाधि देखिए उस समय की बहुत बड़ी उपाधियों में से एक मानी गई बच्चे। तो 7000 से ज्यादा पेंटिंग्स थी जो उन्होंने बना दी थी बिफोर द एज ऑफ 58। इनकी कुछ पेंटिंग की जो कलाकृति आप मेरे पीछे देख पाएंगे, कितनी सुंदर, कितनी शालीन पेंटिंग बनाई है। मतलब इतनी पेंटिंग्स, इतनी सुंदरता है, ऐसा लगता है कि सजीव चित्रण है। ऐसा लगता है कि ये महिला लगता है मुझे अभी बाहर निकलने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अगर ये टेक्नोलॉजी आ जाए तो फिर बात ही अलग हो जाए, है ना।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि भी हाल ही में किसके द्वारा मर्चेंट स्टैक शुरू किया गया है? सर ये मर्चेंट स्टैक क्या है जरा देखिए, और ये शुरू किया गया है आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। यस, देखिए आईसीआईसीआई बैंक ने क्या किया है, एक contact less, contact less digital banking service की है फॉर द मर्चेंट। तो ये व्यापारियों के लिए एक पूरा का पूरा एप्लीकेशन है जो लेके आए हैं जिसका नाम है मर्चेंट स्टैक, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं बिजनेस, बिजनेस विद केयर, इसका जो प्रिंसिपल है वो दिया गया है ICICI bank, that is industrial credit and investment corporation of India, जिसकी स्थापना हुई थी यहाँ पे उन्नीस सौ चौरानवे में, जून उन्नीस सौ चौरानवे में। आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। और संदीप बख्शी जी इसके वर्तमान में कौन यहाँ पे एमडी सीईओ है। देखिए चंदा कोचर यहाँ पे किस बैंक की यहाँ पे प्रबंधक रही थी, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आंसर यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक की, और बहुत फेमस महिला रही थी यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक के अंदर चंदा कोचर जी, ठीक है। अब देखिए आईसीआईसीआई बैंक ना भारत का पहला ऐसा बैंक है जिसने विदेशी यहाँ पे कंपनीज को न्योता भेजा था कि आइए भारत में इन्वेस्ट कीजिए, हम आपको पूरी वित्तीय सहायता राशि देने वाले हैं। तो ऐसा करने वाला भारत का जो पहला बैंक है वो कौन सा पे आईसीआईसीआई बैंक है। और मेरे ख्याल से सर पिछले साल की बात है, दिसंबर 2020 में घटना घटित हुई थी, उन्होंने एक कार्यक्रम चलाया था जिसका नाम है इनफाइनाइट इंडिया। तो इनफाइनाइट इंडिया बच्चे यहाँ पे किसके द्वारा इनिशिएटिव जो स्टार्ट किया गया, तो आपसे पूछेंगे तो आंसर यहाँ पे क्या है, आईसीआईसीआई बैंक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि हाल ही में शेयर मार्केट में निफ्टी 50 इंडेक्स ने कितने साल का, कितने साल निकाल दिए हैं और सेलिब्रेट किया है कितने सालों का, तो इसका आंसर है 25 ईयर्स। 96 में, 1996 में निफ्टी 50 इंडेक्स की जो स्थापना थी भारत में की गई थी और 25 वर्ष पूरे कर दिए है निफ्टी 50 इंडेक्स ने। द राइट आंसर यहाँ पे 25 ईयर्स। तो आप देख पाएंगे कि सेलिब्रेटिंग 25 ईयर्स ऑफ निफ्टी 50, और ये एक इनक्रेडिबल जर्नी रही है अभी तक के इतिहास में। देखिए आपको बताऊं, शेयर मार्केट में ना दो शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, बहुत शब्द इंपॉर्टेंट है। एक है यहाँ पे कौन सा बियर, एक है यहाँ पे कौन सा बुल। तो एक है कौन सा पे बुल, एक कौन सा पे बियर। देखिए अभी यहाँ पे बहुत ही फेमस वेब सीरीज आई थी स्कैम, आप सबने इसको देखा होगा यहाँ पे एग्जैक्टली। उसमें मैंने एक डायलॉग सुना था कि बुल और बियर क्यों बोलते हैं, क्योंकि बुल अपने सींग से यहाँ पे शेयर मार्केट को ऊपर पहुंचा देता है जिससे ग्रोथ होती है, और यहाँ पे बियर पंजा मार के ना शेयर मार्केट को नीचे गिरा देता है जिससे गिरावट होती है। तो सिंपल सी बात है, ऐसे लोग जो यहाँ पे शेयर मार्केट को हमेशा ऊपर रखना चाहते हैं जिसमें इंक्रीजमेंट होती है उसे बोलते हैं बुल, और जो यहाँ पे थोड़ा सा लो रखते हैं मार्केट को, देखिए ये कंसेप्ट मार्केट के अलग है, इस पर हम चर्चा नहीं करने वाले अभी। वो कॉन्सेप्ट यहाँ पे बियर है। तो एनएससी है, that is national stock exchange, जो यहाँ पे बहुत फेमस का स्टॉक एक्सचेंज है भारत का, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि किसको अभी यहाँ पे वर्ल्ड इनोवेटर अवार्ड 2021 मिला है और ऐसा करने वाली ये पहली वुमेन है भारत की, ओके, पहली भारतीय महिला है बन गई है। तो ये कौन है बच्चे यहाँ पे, ये बनी यहाँ पे कृति के करंत। ओके, तो कृति के करंत यहाँ पे देखिए पहली भारतीय वुमेन महिला, पहली भारतीय वुमेन है, पहली भारतीय महिला है जिन्हें अवार्ड दिया गया है। तो देखिए डॉक्टर कीर्ति के करंत यहाँ पे चीफ कंजर्वेशन साइंटिस्ट है, कहाँ पे देखिए centre for wild life studies जो पड़ता है बेंगलुरु बेस्ड स्टडीज है। और ये यहाँ पे इस अवार्ड को प्राप्त करने वाली, वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड को प्राप्त करने वाली फर्स्ट इंडियन और पहली एशियन वुमेन है 2021 की, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछेंगे बच्चे ये। और ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? ये अवार्ड दिया जाता है वाइल्ड एलिमेंट्स फाउंडेशन के द्वारा, वाइल्ड एलिमेंट फाउंडेशन के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। मैं बता दूं मेरे साथियों कि कीर्ति कर के करंत को इससे पहले यहाँ पे 2019 का कंजर्वेशन फॉरेस्ट अवार्ड भी मिल चुका है। अगर हम बात करेंगे वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के बारे में, तो यहाँ पे वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है हर साल यहाँ पे 3 मार्च को। आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे। चलो ये क्वेश्चन मैंने क्यों लिया है, इसके पीछे कारण बताऊंगा अभी थोड़ा सा। तो हाल ही में टाटा सन्स ने राम मंदिर के लिए कितनी धनराशि दी है? तो बच्चे ये दी यहाँ पे कितना 5 करोड़, और ये दी यहाँ पे आरटीजीएस के थ्रू, ठीक है, यहाँ पे आरटीजीएस है जो यहाँ पे उन्होंने की है। अब सर ये क्वेश्चन क्यों लिया, इसके पीछे कारण जरा समझिए। देखिए दो कारण है, मैं बता दूं बच्चे। तो पहला क्वेश्चन बनेगा यहाँ पे राम भूमि ट्रस्ट से, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा चर्चा में चल रहा है, बहुत ज्यादा चर्चा में है, और राम भूमि ट्रस्ट से क्वेश्चन बनेगा। तो पहला क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो स्थापना हुई थी यहाँ पे 5 फरवरी 2020 को, और महंत यहाँ पे नित्य नित्य गोपाल दास जी के देखिए चेयरमैन है, ये आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। अब ये क्यों कर रहा हूं मैं ऐसा, रीजन देखिए इसके पीछे कारण क्या है। देखिए राम मंदिर का जो विवाद था काफी पुराना विवाद था, जिसका फाइनल जजमेंट हुआ था 9 नवंबर 2019 को, 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और ये जो जजमेंट था ना, ये फाइव जज के, पांच जजों के द्वारा दिया गया था। इन पांच जजों में हमारे वर्तमान भारत के सीजीआई रहे थे, इससे पहले जो 24 अप्रैल को रिटायर हो गए थे बच्चे। तो आपसे क्वेश्चन पूछा पूछ सकते हैं इस प्रकार से <clears throat> कि यहाँ पे आ, अभी भारत में जो सीजीआई रिटायर्ड हुए हैं इनके द्वारा कौन सा विवादित फैसला दिया गया, तो इस तरह का क्वेश्चन भी आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं। तो मैंने पहले क्वेश्चन यही फ्रेम किया था कि फिर मैंने बाद में क्वेश्चन बदल दिया, ठीक है। तो आप देख पाएंगे यहाँ पे पांच बेंच थी, पांच जजों की बेंच थी, जिसमें देखिए उस समय के सीजीआई थे यहाँ पे रंजन गोगोई जी, यस। तो ये राम मंदिर का जो विवादित बयान था बच्चा और विवादित जो फैसला था ये दिया गया यहाँ पे किसके द्वारा पे, सीजीआई रंजन गोगोई के द्वारा। देखिए मैं विवादित शब्द इसलिए बोल रहा हूँ कि ये विवादित रहा था, कई लोगों के लिए विवादित है, कई लोगों के लिए विवादित नहीं है, तो ये वर्डिक्ट तो था, ठीक है, इसमें इतना इश्यू वाली बात नहीं है। तो राम मंदिर का जो फैसला दिया गया बच्चे वो दिया, दिया गया था सीजीआई रंजन गोगोई के द्वारा। उसमें ऐसे बोबड़े जी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नॉर्मल जस्टिस थे, फिर रंजन गोगोई जी यहाँ पे रिटायर्ड हुए थे, बोबड़े जी बने थे कौन से सीजीआई इसी फैसले के बाद में। फिर यहाँ पे जस्टिस अशोक भूषण जी हैं, यहाँ पे जस्टिस यहाँ पे डी वाई चंद्रचूड़ थे, और यहाँ पे देखिए अब्दुल नजीर थे। ये पांच जज थे जिनके द्वारा ये फैसला दिया गया था बच्चे, ठीक है। चलो आज का हमारा जो होमवर्क क्वेश्चन वो ये है कि पहले स्पोर्ट्स पर्सन कौन है जिन्हें इंडिया का highest civilian award Bharat Ratna दिया गया है? सुनील गावस्कर, मिहिर सेन, विश्वनाथ आनंद, सचिन तेंदुलकर या ध्यानचंद। तो आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। अब जाने से पहले बेटा दो बातें हैं जो मैं करना चाहता हूं मेरे साथियों, जरा समझिएगा <coughs> समझिएगा। दो बातें ये हैं कि देखिए, पहली बात यह है कि आपके द्वारा यहाँ पे जो लाइक्स और शेयर होते हैं वो बहुत कम होते हैं। अगर आपको इस क्लास में कुछ नया सीखने को मिल रहा है ना, कुछ बहुत कुछ नया जानने को मिल रहा है, तो मैं ये चाहता हूँ कि एक बार खुल के लाइक कीजिए, खुल के शेयर जरूर कीजिए। देखिए, आज से दो महीने पहले जब मैं current affairs पढ़ाने आया था तो हो सकता है कि उस समय की मेरी शैली बहुत अलग रही होगी, लेकिन day by day I improve myself, मैंने बहुत इंप्रूव किया अपने आप को, और ये चीज़ आपको दिखती भी होगी। मेरे पास बहुत कुछ देने के लिए, लेकिन समस्या ये है कि आपको थोड़ी सी मेंटेलिटी बदलनी पड़ेगी। बच्चे, मेरे पास बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है ऑफलाइन क्लासेस का, मैंने बहुत बच्चे पढ़ाए हैं, इससे पहले मैंने बहुत बड़े बड़े जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं उनमें भी पढ़ाया है। लेकिन रीजन ये है कि होता है ये है कि अगर आप एक बार किसी वीडियो को ना देखें तो उस पर कभी दोबारा आते भी नहीं है। तो ये कि मान के चलिए आपको इसमें बहुत कुछ नया है जो देखने को, सीखने को, जानने को जरूर मिलेगा। और इफ I am here, अगर मैं इस चैनल पर हूं तो कुछ सोच समझ के लाया गया हूँ, आई हैव समथिंग जिस कारण से मैं इस चैनल पर हूं। तो दूसरी बात यह है कि आप इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों में जरूर बताइएगा। दूसरी बात, कमेंट्स नहीं करते हैं आप लोग, कमेंट्स में कंजूसी बहुत करते हैं, कमेंट्स बहुत जरूरी है। इसकी PDF कहाँ मिलेगी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। तो बच्चे सुनो ध्यान से, आपको सारी की सारी PDF मिलने वाली है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका नाम है Harish Tiwari सर Unacademy. तो आप यहाँ पे इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आपको सारी की सारी क्लासेस मिलने वाली है, PDF मिलने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज मेरी बायोलॉजी की क्लास आने वाली है, उसको जरूर देखिएगा। बहुत ही शानदार एनिमेशंस की है मैंने इसके अंदर। बच्चे रात भर जगता हूं मैं आपके लिए, ठीक है, रात भर जगता हूं कंटेंट बनाने के लिए। और मेरा ना सोना थोड़ा अलग ही होता है, दिन में सोना होता है मेरा। तो सोचिए अभी तो मैं आपको क्लासेस दे रहा हूँ, मतलब छह बजे आपको current affairs मिल जाता है, तो सोचिए रात ही रात में मैंने पूरा current affairs बनाया और लेटेस्ट current affairs बनाया। तो बहुत मेहनत लगती है, बहुत <coughs> कुछ त्याग कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आपको बेहतरीन से बेहतरीन चीजें मिलती रहे। तो इन सब बातों से मैं लेता हूँ विदा, हम कल मिलेंगे बहुत ही शानदार यहाँ पे सेशन के साथ में मेरे साथियों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।